Hi everyone, welcome back to my channel. My name is Anil और React js की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं कि एक एरे को किस तरीके से हैंडल करेंगे और उसकी लिस्ट हम कैसे डिस्प्ले करेंगे। अच्छा, एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, लिस्ट, एरे, Map function, हम for loop क्यों नहीं यूज़ करते, ऑफ एरे ऑफ ऑब्जेक्ट, इनमें से एक या दो क्वेश्चन इंटरव्यूज़ के अंदर पूछ ही लिए जाते हैं। तो ये वीडियो इंपॉर्टेंट है, अच्छे से देखना, जो भी क्वेश्चन हो मेरे से कमेंट बॉक्स के अंदर पूछ लेना, राइट। सो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक एरे बनाएंगे। एरे बनाने के बाद मैं आपको ये बताऊंगा कि Map function का यूज़ क्या होता है, इसको क्यों यूज़ करते हैं, और बेसिकली हम रिएक्ट के अंदर Map function ही क्यों यूज़ करेंगे एक लिस्ट को दिखाने के लिए, for loop क्यों नहीं यूज़ करते। दोनों को मैं आपको ये दिखाऊंगा कि दोनों में क्या फ़र्क होता है, दोनों का एग्जाम्पल लेके दिखाऊंगा। देन उसके बाद में हमारी एक लिस्ट बना देंगे हम एरे के साथ में, राइट। जैसे हमारी लिस्ट बन जाएगी, यहाँ पे नेम की लिस्ट रहेगी, लेट से कुछ मैं नेम ले लूँगा, Anil, Peter, Bruce and something, और उसकी मुझे लिस्ट दिख जाएगी एचटीएमएल के अंदर, राइट। देन उसके बाद में हम क्या करेंगे, एरे ऑफ ऑब्जेक्ट लेंगे। एरे ऑफ ऑब्जेक्ट का मतलब क्या है मैं आपको डिटेल में बताऊंगा, बट थोड़ा मोटा माटी बताऊं तो जैसे कि अभी के लिए हमारे पास आइटम क्या होंगे एरे के अंदर, नेम होगा। अब नेम में क्या होगा, नेम अनिल, पीटर, ब्रूस ऐसे। बट एरे ऑफ ऑब्जेक्ट के अंदर क्या होगा, नेम की जगह पे पूरा एक ऑब्जेक्ट होगा, उस ऑब्जेक्ट के अंदर नाम के साथ साथ उसका ईमेल एड्रेस, फ़ोन नंबर ऐसे रहेगा पूरा का पूरा, राइट। सो उसको हम लिस्ट में बनाएंगे और लास्ट में एक इंटरव्यू क्वेश्चन पूछूंगा, आप चाहो तो उसको कमेंट बॉक्स के अंदर अटैम्प्ट भी कर सकते हो, और ये मेरा इंस्टाग्राम का अकाउंट है, अगर आप मुझे वहाँ पे ज्वाइन करना चाहते हो तो। सो, ये वीडियो बेसिकली इंटरव्यू क्वेश्चन से भी भरी पड़ी है और बहुत सारे डाउट भी क्लियर होंगे, क्योंकि जब फ्रेशर से पूछते हैं ना कि आप लोग Map function यूज़ करोगे या फिर for loop यूज़ करोगे, राइट, क्योंकि दोनों ही डाटा को लूपिंग के लिए यूज़ में आते हैं, तो वो बोलते हैं for loop यूज़ करेंगे। क्यों? क्योंकि उन्होंने बचपन से, बचपन से नहीं तो एटलीस्ट जब से उन्होंने सी, सी प्लस प्लस पढ़नी शुरू करी है तब से वो for loop ज़्यादा यूज़ करते हैं। मैप लूप उन्होंने शायद कभी यूज़ करा हो या फिर जब से जावास्क्रिप्ट पढ़ी हो तब से उनको पता हो, राइट। तो वो for loop ज़्यादा रिकमेंड करते हैं और उनको कन्फ्यूजन रहती है कि हम यहाँ पे Map function क्यों यूज़ कर रहे हैं, for loop क्यों नहीं यूज़ कर रहे। सो सारी कन्फ्यूजन भी यहाँ पे आपकी क्लियर हो जाएगी। सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ यहाँ पे Map function. ओके, सबसे पहले मैं एक एरे बना लेते हैं, राइट। कॉन्स्ट मैं यहाँ पे लेता हूँ, let's say students, right, S small कर लेता हूँ बिकॉज हम स्मॉल रखते हैं बेसिकली कांस्टेंट वेरिएबल्स वगैरह के नाम, राइट। और यहाँ पे कुछ नेम ले लेता हूँ, लेट्स से यहाँ पे मैं ले लेता हूँ Anil, then Sidhu, right, then मैं यहाँ पे ले लेता हूँ लेट्स से सैम और लेट्स से पीटर। फोर काफ़ी है लिस्ट बनाने के लिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, राइट। ऑल राइट, तो सबसे पहले बात करते हैं मैप की। Map function भी बेसिकली लूपिंग के लिए यूज़ होता है, राइट। आपके एक एक एरे के एलिमेंट को ट्रेवर्स करता है और उसको अगर आप चाहो तो प्रिंट वगैरह करवाना चाहते हो या फिर कुछ और करना चाहते हो तो वो कर सकते हो, राइट। एग्जाम्पल दिखाता हूँ मैं, हाँ, स्टूडेंट्स डॉट मैप, राइट, और ये बेसिकली अपने आप में लेता है एक फंक्शन एज एन पैरामीटर, और यहाँ पे इसके एक फंक्शन लेता है एज एन पैरामीटर और इसके फंक्शन के अंदर भी एक पैरामीटर रहता है, उसमें आप चाहे आइटम डाल दो, यहाँ पे आई डाल दो, की डाल दो, जो भी आपका मन करे वो डाल दो, राइट। मैं यहाँ पे डाल देता हूँ आइटम, और अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, कंसोल डॉट वॉर्न, और यहाँ पे मैं प्रिंट करता हूँ आइटम, राइट। सो ये आप देखोगे क्या प्रिंट कर देगा, इनके नाम प्रिंट कर देगा। थोड़ा सा मैं इधर रखता हूँ इसको। इसने क्या करा, anil Sidhu, सैम, पीट और पीटर, जो भी हमने यहाँ पे एरे लिया था उसके नाम प्रिंट कर दिए, राइट। और इसके अंदर हम कुछ चाहे तो इंक्लूड भी कर सकते हैं। लेट से यहाँ पे माय नेम इज इस तरीके से, राइट। और यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे क्या आ गया, my name is Anil, my name is Sidhu, my name is Sam and all, right, all right. So ये तो हमारा हो गया बेसिकली मैप का काम। अब for loop क्या यूज करता है, मैं यहाँ पे लेता हूँ for loop, इसमें लेता हूँ let I equal to zero, I less than I less than student dot length, right, और चलेगी I plus plus, I plus plus, right. और यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, सेम कंसोल यूज़ करूँगा जैसे कि हमने यहाँ पे यूज़ करी है, और यहाँ पे बस एक छोटा सा चेंज करूँगा, यहाँ पे लिखूंगा आइटम आई आई, राइट, और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ इन for loop, राइट। अब हम देखते हैं कि हमारे पास डिफरेंस क्या है। लेट मी चेक, यहाँ पे आइटम नहीं है, uh, यहाँ पे स्टूडेंट्स है बेसिकली, राइट, बिकॉज हम स्टूडेंट के ऊपर लगा रहे हैं ना एरे, तो हम आइटम तो हमने यहाँ पे कहीं पे लिया ही नहीं, आइटम तो यहीं यहाँ पे था ऊपर वाले map function में। अगेन मैंने कुछ प्रॉब्लम करी है क्या? नॉट एट ऑल, इसको जस्ट रिफ्रेश करना पड़ेगा, राइट। तो आप देख सकते हो यहाँ पे, यहाँ पे भी नेम आ रहे हैं और यहाँ पे भी नेम ही आ रहे हैं, बट ये for loop के अंदर आ रहे हैं। तो हम यहाँ पे Map function क्यों यूज़ करेंगे, एरे फंक्शन क्यों नहीं यूज़ करेंगे, इसका एक रीज़न होता है। जब हम रिटर्न स्टेटमेंट लिखते हैं ना, वहाँ पे रिटर्न स्टेटमेंट के अंदर मैप सपोर्ट करता है बट for loop सपोर्ट नहीं करता है, राइट। सो अब मैं आपको एग्जांपल दिखाऊंगा इसका। अभी के लिए मैं इन दोनों कर रहा हूँ कमेंट, राइट। रिटर्न स्टेटमेंट के अंदर सबसे पहले मैं लूंगा एक Map function, जो हम सही तरीका है वो करके देखते हैं। स्टूडेंट डॉट मैप, और मैप के अंदर मैं यहाँ पे बेसिकली यूज करूंगा एक वही एरो फंक्शन, और यहाँ पे लूंगा बेसिकली आइटम, आइटम की जगह मैं यहाँ पे डाटा ले लेता हूँ।
राइट, ताकि आपको ये ना, ना लगे कि हर बार क्या हमें आइटम यूज़ करना है। और यहाँ पे आपको क्या करना है, जस्ट एक डिव लेना है, एच वन टैग ले लेते हैं, थोड़ा सा बड़ा दिखेगा, और यहाँ पे लेंगे हम डेटा, राइट। और अब हम देखते हैं कि क्या दिख रहा है हमें। डेटा मुझे लेना है एज एन जो ये वाला आइटम है जी एस एक्स के अंदर, राइट। तो यहाँ पे anil sidhu सैम सब आ गया, दैट्स ग्रेट। तो क्या मैं इसी तरीके से for loop भी यूज़ कर सकता हूँ? ट्राई कर लेते हैं। मैं यहाँ पे लेता हूँ एक फंक्शन और इसी को उठा लेते हैं ना, हम इतनी मेहनत करनी क्यों है, इसी को उठा लो। और अब इसके अंदर जो एच वन टैग है मैं ये उठा लेता हूँ इसी तरीके से, राइट। कमेंट हैं जो इनको हटा देते हैं हम, और यहाँ पे मैं इसको प्रिंट कर देता हूँ इस तरीके से, राइट। और यहाँ पे जो हमने लिया हुआ है स्टूडेंट आई, राइट, मैं इसको भी लिख देता हूँ यहाँ पे बिल्कुल सेम, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट आप चेक करोगे जैसे ही मैंने इसको यूज़ करा है, राइट, यहाँ पे इसको मैं, चलो ठीक है, एक और थोड़ा सा नीचे करके, जैसे मैंने जे एस एक्स यूज़ करी है ना, यहाँ पे इसके बाहर भी मैं यूज़ कर देता हूँ इस तरीके से, राइट, कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखो अब इसको सपोर्ट ही नहीं कर रहा है, राइट, इसने बोल दिया अनएक्सपेक्टेड टोकन, बिकॉज जैसे ही मैंने for loop स्टार्ट करा इसको समझ ही नहीं आया कि रिटर्न के अंदर हम for loop भी दे सकते हैं। इसीलिए हम कभी भी for loop, वाइल लूप वगैरह यूज़ नहीं कर सकते, हम इसके अंदर बस Map function ही यूज़ कर सकते हैं। यस, फिल्टर वगैरह जैसे कुछ और मेथड्स भी यूज़ कर सकते हो, बट वो थोड़े ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होते हैं तो ना कुछ मतलब होता नहीं है, राइट। सो हम इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ name is this, name is Anil, name is Sidhu, Sam and Peter, that's great. So ये हमें चीज़ पता चल गई। अब इनका कोई काम नहीं है, हम इनको हटा सकते हैं, बिल्कुल हटा सकते हैं। ऑल राइट, सो अब हम एक चीज़ और करते हैं, जहाँ पे मैंने नेम ले रखे थे ना, तो इसको मैं हटाता हूँ यहाँ से नेम से, और सिमिलरली एक एरे बनाता हूँ, कॉन्स्ट स्टूडेंट स्टूडेंट्स, और यहाँ पे मैं चाहता हूँ कि उसका नाम और, उसके बाद में उसका ईमेल एड्रेस भी आए और साथ में उसका नंबर भी आए, राइट। तो हम कैसे करेंगे, अगर मैं यहाँ पे लूँगा नेम अनिल और फिर मैं यहाँ पे लूँगा मोबाइल नंबर, लेट से मैंने यहाँ पे ले लिया ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, और फिर मैं अगर ईमेल ले लूँगा, ईमेल एड्रेस लूँगा लेट से Anil at the rate test dot com. तो पहली बात तो मुझे ये नहीं पता चलेगा कि इसके अंदर ईमेल कौन सा है, इसके अंदर नाम कौन सा है, इसमें फ़ोन नंबर कौन सा है। और दूसरी चीज़, ये खुद अपने आप में अलग-अलग आइटम हो गए हैं, जैसे कि हम इसमें नेम थे तो एक आइटम रहा ही नहीं, राइट। तो इस प्रॉब्लम को रिजोल्व करने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, इसके लिए हम यूज़ करते हैं ऑब्जेक्ट्स, राइट। इस तरीके से करली ब्रेसेस यूज़ करेंगे और उसके अंदर लिखेंगे हम नेम। अब यहाँ पे नाम आएगा लेट से अनिल, और इसके अंदर हम लिख सकते हैं ईमेल एड्रेस कोमा लगा के, और इसके अंदर आ सकता है लेट से Anil at the rate test dot com, और यहाँ पे आ सकता है कॉन्टैक्ट, और कॉन्टैक्ट के अंदर हम यहाँ पे लिख सकते हैं लेट से ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, राइट, दैट्स इट। तो इस तरीके से हम एक बेसिकली uh, अगर एक यूज़र की एक नाम से ज़्यादा डिटेल है ना, एक से ज़्यादा डिटेल, अगर यहाँ पे एज होती तो यहाँ पे टेन ट्वेंटी थर्टी लिख देता, कोई प्रॉब्लम नहीं थी, बट यहाँ पे एक बहुत सारी कलेक्शन ऑफ इमेज है, कलेक्शन ऑफ इंफॉर्मेशन है, तो इस तरीके से लिखते हैं। अब दूसरे यूज़र की कैसे लिखूंगा मैं, कोमा लगाएंगे और एक और सेकंड और कोमा लगाएंगे और फिर थर्ड, राइट। अब मैं यहाँ पे लिख देता हूँ सिद्धू और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ सैम, राइट, और अब मैं यहाँ पे लिख देता हूँ Sidhu, Sam, number one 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 two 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 two, और let's say at a last एक और ले लेते हैं पीटर, थ्री थ्री थ्री, राइट। लेकिन अब एक प्रॉब्लम है, अब जब इसको हैंडल करने जाओगे ना तो अब इसने मना कर दिया, इसने बोला कि legacy octal literal are not allowed in a strict mode, right. So अब ये क्या है हमें ये नहीं पता, राइट। तो सबसे पहली बात तो इसके अंदर ये है कि जब हम यहाँ पे नॉर्मली ट्रिपल टू वगैरह यूज़ कर रहे हैं तो इसको समझ में नहीं आ रहा, इसको एक्चुअली ये लग रहा है कि यहाँ पे कुछ ये और है, तो इसको यहाँ पे ट्रिपल एट वगैरह कर दो, राइट। तो एक्चुअली कोड समझ में नहीं आ रहा उसको, राइट, इस तरीके से। अब आप इसको रिफ्रेश करेंगे तो अब यहाँ पे इसने क्या करा, देखो यहाँ पे इसने बोला object is not valid for React child, right. तो अब इसको यहाँ पे क्या प्रॉब्लम आ गई है, इसको ये प्रॉब्लम आ गई है कि यहाँ पे जब ये ऑब्जेक्ट है ना, ऑब्जेक्ट के अंदर पूरा आ गया ये, पहले तो एक नाम आ रहा था, अब इतना सब कुछ आ गया। कहता मैं इसको कैसे शो करवाऊँ, ये मेरी बस की चीज़ नहीं है। तो ऑल राइट, तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, इसके लिए डॉट नेम यूज़ कर सकते हैं, राइट, इस तरीके से यहाँ पे नेम आ गया। ऑल राइट, तो हम सोचते हैं कि चलो नेम तो आ गया, अब ईमेल एड्रेस, ईमेल एड्रेस के लिए आप इस तरीके से लिख सकते हो, कोमा दिस, और यहाँ पे लिख सकते हो ईमेल एड्रेस, राइट। सो अब हमारे पास ईमेल एड्रेस भी आ गया, बट ये थोड़ा सा अजीब सा नहीं लग रहा आपको, थोड़ा सा इसको स्टेबल बनाते हैं। स्टेबल बनाने के लिए मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे एक टेबल लेता हूँ, राइट। सो मैं यहाँ पे एक टेबल लूँगा कुछ इस तरीके से, टेबल, और मैं इसको यहाँ पे बंद कर दूंगा, राइट। और यहाँ पे मैं टी आर लूँगा, टी आर, यहाँ पे इस टी आर को बंद कर दूंगा, राइट, और इस सबको यहाँ से हटा दूंगा। और यहाँ पे बेसिकली मैं क्या करूँगा, कुछ इस तरीके से लिखूंगा टी डी, उसको मैं बंद कर दूंगा टी डी, इस तरीके से, राइट।
और यहाँ पे मुझे टी आर बंद करना है, एक्चुअली टी डी बंद नहीं करना, राइट। और यहाँ पे मैं बेसिकली लूँगा यहाँ पे डेटा डॉट नेम, और अब मैं यहाँ पे लूँगा डेटा डॉट ईमेल एड्रेस, और अब मैं यहाँ पे लूँगा डेटा डॉट कॉन्टैक्ट। अब देखते हैं हमें क्या मिलता है। अब हमें थोड़ी सी टेबल जैसी लग रही है, बट इसमें कुछ टेबल का बॉर्डर वगैरह नहीं आ रहा, तो हमें समझ में नहीं आ रहा। तो अब यहाँ पे लेंगे हम बॉर्डर इक्वल टू वन। अब थोड़ा सा बॉर्डर भी दिख रहा है आपको, राइट। ऑलराइट, तो अगर आपको यहाँ पे एक हेड भी चिपकाना है तो आप इसको यहाँ से कॉपी करके यहाँ पे रख दो इस टेबल के बाहर, राइट। और यहाँ पे आपका आ जाएगा अभी के लिए, यहाँ पे सिंपली लिख सकते हो name, email address and at the last contact, right, much better. तो इस तरीके से आपकी एक टेबल बन सकती है। सो ऑल राइट, इसको रिफ्रेश करते हैं, सब ठीक चल रहा है। सो, अब तक हमने क्या क्या चीज़ें देख ली है। देखो फंक्शन क्यों यूज़, Map function क्यों यूज़ करना है, लूप क्यों नहीं यूज़ करना, लिस्ट के साथ हमने देख लिया, और ऑब्जेक्ट्स के साथ में एरे कैसे यूज़ करते हैं देख लिया। अब बात आती है इंटरव्यू Question की, और ये बहुत ज़्यादा इंटरव्यू Question है, इसी के ऊपर मोस्टली Question, Question पूछे जाते हैं। एक देखो यहाँ पे जब आओगे ना तो आपको वार्निंग दिखेगी, each child in a list should have a unique key prop. Sorry, आपको ये बताना है कि ये क्या वार्निंग है, किस वजह से आई है और कैसे इसको रिजोल्व कर सकते हैं, राइट। और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम क्या करेंगे, इसी प्रॉब्लम का सोल्यूशन बताऊंगा मैं आपको, और साथ में आपको ये भी बताऊंगा कि देखो अब यहाँ पे जो लिस्ट है ना आपको ज़्यादा अच्छी नहीं लग रही है, मुझे पता है। बूटस्ट्रैप की लिस्ट इस, लिस्ट इसमें कैसे इंटीग्रेट कर सकते हैं, बूटस्ट्रैप को इंस्टॉल कैसे करते हैं वो मैं आपको पहले बता चुका हूँ, राइट। सो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं आने वाली वीडियो में कि बूटस्ट्रैप की लिस्ट हम इसके साथ में कैसे इंटीग्रेट कर सकते हैं। फिर हम एक वैलिडेशन के ऊपर वीडियो लेके आएंगे और फिर बाद में एपीआईज वगैरह कॉल करने के ऊपर वीडियोस लेके आएंगे। So thanks for watching this video. Channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। Bye bye, take care.